पैंतीस के बाद ना सामने के बाल पतले हो जाते हैं। एक तो यहाँ पे होता है और एक ये दोनों साइड पे होते हैं। और जो लड़कियाँ सिंदूर पहनती हैं, जो डस्ट पाउडर वाले सिंदूर जो जो पहनती है, तो सिंदूर में बहुत केमिकल रहता है, उसको लॉन्ग टर्म में अगर हम लगाते हैं यहाँ पे तो ये जगह खाली हो जाता है। गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हो आप सब? Hope you guys are doing very very well. तो गाइज आज और एक हेयर केयर का वीडियो लेके मैं फिर से आप लोगों के सामने हाजिर हुई हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। अच्छा, आज के वीडियो का जो टॉपिक है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कुछ दिनों पहले इंस्टाग्राम में मेरे पास एक मैसेज आया था मेरे एक व्यूअर का, तो उन्होंने कहा है कि उनका scalp में सामने वाला पोर्शन पूरा खाली हो गया है। उन्होंने मुझे पिक्चर भी भेजा था। तो अगर आपको भी इस टाइप का कोई प्रॉब्लम है जहाँ पे आप ये फेस कर रहे हो कि आपके scalp के सामने वाला पोर्शन स्पेशली खाली हो रहा है, मतलब ये नॉर्मली आफ्टर थर्टी फाइव नोटिस हम लोग करते हैं, लड़कों में भी और लड़कियों में भी ये देखा जाता है कि पैंतीस के बाद ना सामने वाला पोर्शन खाली हो जाता है, सामने के बाल पतले हो जाते हैं। एक तो यहाँ पे होता है और एक ये दोनों साइड पे होते हैं। और ये जो प्रेग्नेंट लेडीज़ है जिन जिनको अभी बच्चा हुआ है और उसके बाद आफ्टर डिलीवरी उनको ये प्रॉब्लम होता है। और जो लड़कियाँ सिंदूर पहनती हैं, जो डस्ट पाउडर वाले सिंदूर जो जो पहनती है, तो सिंदूर में बहुत केमिकल रहता है, उसको लॉन्ग टर्म में अगर हम लगाते हैं यहाँ पे तो ये जगह खाली हो जाता है, तो इसके लिए भी ये प्रॉब्लम होता है। एंड फॉर मेन, लड़कों में भी ये प्रॉब्लम देखा गया है। और आज के वीडियो में मैं एक आसान सा सोल्यूशन बताने वाली हूँ। मैंने ऑलरेडी कैस्टर ऑयल के ऊपर ये वीडियो डाला हुआ है जहाँ पे मेरे scalp में भी ये प्रॉब्लम हुआ था, तो मैंने कैस्टर ऑयल लगा के ठीक किया था। लेकिन सपोज़ अगर आपको कैस्टर ऑयल सूट नहीं करता है, आपने ट्राई किया है बट कैस्टर ऑयल से कोई काम नहीं हुआ है, कोई काम नहीं बना है, तो उस केस में आप इसका ट्राई कर सकते हो। Very easy and effective remedy. लेकिन फॉर नेक्स्ट सिक्स मंथ आपको इसको ट्राई करना है, छः महीने तक इसको ट्राई कीजिए। उसके बाद मेरे साथ आके फीडबैक ज़रूर शेयर करना, ताकि मुझे ये समझ में आए कि ये आप लोगों के ऊपर काम करा है या फिर नहीं करा है। पॉजिटिव रिजल्ट हमेशा अच्छे लगते हैं, लेकिन अगर अच्छा काम नहीं करा है वो भी आप मुझे आके बताओ, ताकि मैं और भी रेमेडी आप लोगों के साथ शेयर कर पाऊँ। तो चलिए गाइस शुरू करते हैं वीडियो। और अगर इससे आपको वन परसेंट भी फ़ायदा मिलता है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को आप उनके साथ शेयर कर सकते हो जिनको इन टाइप के रेमेडीज़ की ज़रूरत है, जिनके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, जिनका scalp खाली हो रहा है, तो उनके साथ आप इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हो।
तो चलिए रेमेडी की तरफ बढ़ते हैं। मैंने गुड़हल के पौधे, गुड़हल के फूल के बारे में अपने वीडियोस में बहुत बार बताया है क्योंकि दे आर रियली बेनिफिशियल और आयुर्वेदा में इनका जिक्र भी है। आयुर्वेदा की जो किताब है उनमें इनका जिक्र है, वहाँ पे कहा गया है कि गुड़हल के पत्ते और फूल और, और उनके रूट्स बहुत अच्छे होते हैं बालों के लिए, स्किन के लिए, हमारी इंटायर बॉडी के लिए। तो इस वीडियो में मैं जो रेमेडी दिखाने जा रही हूँ, यहाँ पे आपको गुड़हल के फूल नहीं लेना है, बर्ड्स लेने हैं। बंगाली में इनको कूड़ी कहा जाता है, हिंदी में क्या कहते हैं I don't know. तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये है मेरे घर का लाल गुड़हल का पौधा। तो आपको भी लाल गुड़हल का फूल लेना है, दूसरे कोई भी गुड़हल का फूल नहीं लेना है। तो बाद में मुझसे मत कहना कि दी लाल गुड़हल का नहीं है, दूसरा कोई ले सकते हैं, दूसरा नहीं चलेगा, आपको लाल ही लेना है। और फूल नहीं लेने हैं, बर्ड्स लेने हैं उनके। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये जो बर्ड्स आप देख रहे हो ये कल इस ब्लूम हो जाएंगे, कल इनमें फूल हो जाएंगे ये कल सुबह तक। लेकिन अगर इतने बड़े-बड़े आपको नहीं मिल रहे, इससे थोड़े छोटे भी आप ले सकते हो, लेकिन आपको बर्ड्स ही लेने हैं, फूल नहीं लेने हैं। तो बर्ड्स को हिंदी में क्या कहते हैं, अगर वो मिलता है ना तो मैं यहाँ पे लिख दूँगी, तो उस हिसाब से आप लोग देख लेना। तो you don't need to take flowers, you need to take buds only. तो बर्ड्स को ले लीजिए और इसके साथ आपको लेना है और एक ingredient which is available in Indian garden. अगर आप कहीं से भी देख रहे हो, Hibiscus आपको कहीं पे भी मिल जाएगा, दुनिया के किसी भी प्रांत में ये मिलता है। और तो बर्ड्स कलेक्ट कर लीजिए और उसके साथ और एक चीज़ आपको लेना है, ये भी काफ़ी हेल्पफुल होते हैं हमारे बालों के लिए, वो है करी पत्ता। इतना सा करी पत्ता चाहिए, छोटे से बॉल में इतना सा करी पत्ता आप ले लीजिए। और इसको आपको पूरे बालों में नहीं लगाना है, तो हमें ज़्यादा क्वांटिटी के नहीं चाहिए। जब आप बर्ड्स लोगे, बर्ड्स आपको नॉर्मली छः से सात बर्ड्स ही काफ़ी है, उससे ज़्यादा बर्ड्स लेने की ज़रूरत नहीं है। फ्रेश इंग्रेडिएंट से बना के ये रेमेडी ट्राई करोगे तो छः महीने में काम करेगा, लेकिन अगर पाउडर से करोगे तो आठ से दस महीना लग सकता है, तो इतना लेंदी टाइम लगेगा। ठीक है, अब इन दोनों को आप पेस्ट बना लीजिए। तो यहाँ पे आप एक चीज़ करो, ये नॉर्मली बहुत पुराने घरों में मिलते हैं, अब मेरे घर में है, इसको पट्टा कहा जाता है, ये आप यहाँ पे देख सकते हो, इसको पट्टा कहते हैं। तो पट्टा अगर आपके घर में है तो उसमें आप इसको पीस लीजिए, क्योंकि पट्टे में पीसोगे तो पानी बहुत ज़्यादा मात्रा में डालने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। नॉर्मली अगर हम इनको मिक्सी में ग्राइंड करेंगे तो सबसे पहले तो क्वांटिटी बहुत ज़्यादा लेनी पड़ेगी, दूसरा उसमें बहुत ज़्यादा पानी डालना पड़ेगा। तो इस रेमेडी में पानी का आप जितना कम इस्तेमाल करोगे उतना ही बेटर है। पीसने के बाद इसका कलर कुछ ऐसे ब्लैकिश हो जाएगा, यहाँ पे आप देख सकते हो। अब इसके साथ आपको और एक इंग्रेडिएंट मिलाना है, वो है Rosemary essential oil. बस दो ड्रॉप, इससे ज़्यादा नहीं मिलाना है। दो बूंद Rosemary essential oil का इसके साथ मिला लीजिए और इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद आपको इसको पूरे बालों में, पूरे scalp में नहीं लगाना है, सिर्फ scalp के ये जो सामने वाला पोर्शन है यहाँ पे लगाना है। scalp के सामने जहाँ पे इफेक्टेड है, जहाँ पे बहुत ज़्यादा बाल झड़ गए हैं, उस जगह पे आपको ये जो पेस्ट हमने बनाया है इसको आपको लगा लेना है। लगा के लगभग एक घंटा रखना है। एक घंटे बाद आप इसको शैम्पू कर दीजिए। कोशिश करना माइल्ड शैम्पू का इस्तेमाल करने की।
को आप।
आप वीकली तीन बार चार बार जितनी बार आपसे पॉसिबल होना उतनी बार आप कर सकते हो। यहाँ पे आप एक चीज़ कर सकते हो कि आप इसको scalp में लगाइए, बालों को ऐसे करके बांध लीजिए और सिर्फ ये वाला पोर्शन आप सिर्फ पानी से धो दीजिए। शैम्पू करने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ये कर सकते हो तो कर लीजिए, हर टाइम पे शैम्पू करने की ज़रूरत नहीं है। सो, ये था आज का वीडियो फ्रंट बॉल्डनेस के ऊपर। अगर फ्रंटल एरिया में आपको बॉल्डनेस की प्रॉब्लम हो रही है तो इसको आप ट्राई कर सकते हो और आई होप कि इससे आपको फ़ायदा डेफिनेटली मिले। Hope you have enjoyed this video guys, and if you like this video then subscribe, like, share and comment, which is absolutely free. आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching, bye.